जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग root ka guna और भागा को बनाना सीखेंगे। बस आपको एक नियम बताया जाएगा, उसी एक नियम पर आधारित पूरा गुना और भाग का सवाल आ जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट किया जा रहा है, अगर यदि आप वीडियो में क्लिक कर दिए हैं गुना और भागा सीखने के लिए रूट का, तो आप शुरू से लेकर के लास्ट तक अच्छे से ज़रूर देख करके जाइएगा, तभी आप सीख पाइएगा। अगर आप वीडियो को बीच में काट देते हैं, बीच में भगा करके देखते हैं, तो आप कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन का सामना करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इसलिए आप पूरा वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। और हाँ, अगर यदि आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हो उसे दबा के जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो लेकर के आऊँगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर गुना सबसे पहले सीखेंगे और दूसरा नंबर में भागा आपको रूट का सिखाया जाएगा। तो पहला जो टॉपिक है हम लोग का root ka guna, इसमें टोटल चार एग्जाम्पल लिया गया है। इन्हीं चार एग्जाम्पल को बना करके आपको बिल्कुल समझा दिया जाएगा। तो पहला एग्जाम्पल में है क्या, अंडर रूट में नाइन और गुना में अंडर रूट में चार है, ठीक है। तो देखिए करना क्या है, जब भी रूट का गुना आपको करना होगा, सिंपली सा यहाँ पर देखना है कि अंदर में कौन सी संख्या, मतलब रूट के अंदर में कौन सी संख्या है। यहाँ नौ है और यहाँ पर रूट के अंदर में चार है। तो क्या करना है, अंदर वाले को अंदर वाले से गुना कर लेना है। एक बड़ा सा रूट देंगे यहाँ पर, बड़ा सा, थोड़ा सा बड़ा लिखेंगे इस तरीके से। उसके बाद क्या करेंगे, नौ है यहाँ पर, नौ गुना का चिन्ह है तो गुना का चिन्ह दीजिए बीच में, और चार है तो चार। समझ रहे हैं आप। चलिए अब फिर से क्या करना है, एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे तो नौ को चार से गुना करेंगे तो क्या होगा, नौ चौका छत्तीस होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे छत्तीस। तो आप सभी को पता होगा कि 36 का वर्गमूल निकाला जा सकता है। तो 36 का वर्गमूल कितना होगा, तो चार, छत्तीस का वर्गमूल होता है छः। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, छः हो जाएगा। इस सवाल का राइट आंसर क्या आ गया, छः आ गया। इतना बड़ा सवाल का राइट आंसर छः आ गया, ठीक है। चलिए उसी तरह बनाते हैं दूसरे नंबर का सवाल। दूसरा नंबर का सवाल थोड़ा सा डिफरेंस है तो इसको बनाते हैं। नियम हालांकि वही रहेगा, एक बड़ा सा रूट यहाँ पर खींचेंगे और यहाँ पाँच है गुना में तीन है, तो पाँच गुना में क्या लिखेंगे, तीन लिखेंगे, ठीक है। अब दोनों को आपस में गुना करेंगे, अंडर रूट में उस संख्या को लिखेंगे, पाँच तिहाई कितना होगा, पंद्रह। अब देखिए क्या पंद्रह का वर्गमूल निकाला जा सकता है, तो नहीं निकाला जा सकता है, क्योंकि पंद्रह एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। छत्तीस पूर्ण वर्ग संख्या था तो छत्तीस का वर्गमूल निकल गया, पंद्रह पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है तो इसका वर्गमूल नहीं निकाला जा सकता है, अर्थात इसका जो आंसर होगा यही सही होगा, ठीक है, यही सही होगा इसका आंसर, ठीक है, समझ गए आप। चलिए अब यहाँ पर देखिए तीसरे नंबर सवाल, तीसरा नंबर में समान समान संख्या है, तो समान समान संख्या जब भी दो बार में रहेगा, दो बार रहेगा तो इसका आंसर डायरेक्ट आप लिख दीजिएगा आठ, कितना, डायरेक्ट आठ लिख दीजिएगा, ठीक है। अगर इसको प्रोसेस के द्वारा बनाना चाहेंगे तो इसको भी उसी प्रोसेस के द्वारा बना सकते हैं। कैसे, देखिए एक बड़ा सा रूट देंगे बड़ा सा रूट देंगे, आठ है यहाँ पर और यहाँ पर गुना में आठ है तो गुना में आठ लिखेंगे। तो आठ को आठ से गुना कीजिए, रूट के अंदर कितना होगा, अट्ठे अट्ठी चौंसठ, यानी कि आठ अट्ठे चौंसठ, तो ये चौंसठ हो गया। चौंसठ का वर्गमूल आप सभी को पता है कितना होता है, आठ होता है, तो आठ यहाँ पर लिख दिए। देखिए आपको पहले ही बता दिया गया था कि जब समान संख्या रहेगा रूट के अंदर में, सीधा क्या करना, जो संख्या है वही एक बार लिख करके आपको आंसर दे देना है। अगर यहाँ पर अंडर रूट पाँच रहता, यहाँ पाँच रहता और यहाँ पर भी पाँच रहता, तो हम लोग का आंसर होता क्या, पाँच होता आंसर। ठीक है, समझ रहे हैं आप। चलिए अब देखिए चौथा नंबर सवाल जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। चौथा नंबर का सवाल है क्या, three into root under two multiply by three into root under seven. तो इसमें क्या करना है आपको, यहाँ पर बाहर में भी संख्या है, ऊपर वाला जो सवाल बनाए थे इसमें बाहर में संख्या नहीं था, मतलब अंदर में था, तो यहाँ बाहर में है तो कोई बात नहीं, घबराने की कोई बात नहीं है। तो इसमें करना क्या है, बाहर वाले को बाहर वाले से गुना कर लेना है। तो यहाँ पर लिखना है तीन गुना में पाँच, उसके बाद फिर गुना का चिन्ह देंगे, गुना का चिन्ह देंगे, उसके बाद एक बड़ा सा रूट खींचेंगे इस तरह से बड़ा सा, और अंदर में देखेंगे क्या, रूट के अंदर में दो है और रूट के अंदर में सात है, तो यहाँ लिखेंगे दो गुना में सात, दो गुना में सात। ठीक है, बाहर वाले को बाहर वाले से गुना कर लीजिए, तीन गुना पाँच करेंगे तो क्या होगा, पंद्रह होगा, और गुना का चिन्ह है तो गुना का चिन्ह नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, क्योंकि गुना एक छुपा हुआ चिन्ह होता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, दो को सात से गुना करेंगे तो चौदह, तो पंद्रह रूट अंडर चौदह हम लोग का आंसर होगा। ठीक है, क्योंकि चौदह का वर्गमूल नहीं होता इसलिए ये चौदह जो है रूट के अंदर में ही रहेगा। तो इस तरीके से गुना सीख लिए। अब चलिए हम लोग भागा सीखते हैं। भागा भी बहुत ही आसान होता है बनाना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो इसमें करना क्या है आपको, देखिए यहाँ पर रूट अंडर नौ है तो यहाँ पर लिखिए ऊपर में रूट अंडर नौ, और भागा का चिन्ह है तो क्या करेंगे, नीचे में रूट अंडर चार देंगे, क्योंकि भागा के बाद जो संख्या रहेगा उसको लिखा जाता है क्या, बट्टा में, बट्टा में यानी कि भिन्न के बट्टा में लिखा जाता है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर देखिए नौ का वर्गमूल निकल जाता है, कितने बार में कितना निकलता है, तीन निकलेगा। ठीक है, और चार का वर्गमूल कितना होता है, चार का वर्गमूल होता है दो, तो यहाँ पर हो जाएगा दो। तो हम लोगों का जो आंसर होगा यही आंसर सही हो जाएगा, तीन बट्टा में दो। आप चाहें तो दशमलव में भी इसको बदल सकते हैं, अन्यथा भिन्न में भी आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, चलिए अब दूसरा नंबर सवाल देखते हैं। यहाँ पर क्या है, रूट अंडर पाँच भागा में रूट अंडर तीन। तो सबसे पहले इस प्रकार से लिख लेंगे। तो यहाँ पर रूट अंडर पाँच है तो रूट अंडर पाँच दीजिए, और रूट अंडर तीन है तो रूट अंडर तीन देंगे। ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ पर देखेंगे कि यह संख्या का वर्गमूल निकाला जा सकता है तो नहीं निकाला जा सकता है, तो हम लोग का जो आंसर होगा यही हो जाएगा, क्योंकि पाँच का जो है वर्गमूल नहीं होता है और ना ही तीन का वर्गमूल होता है। तो हम लोग इतना संख्या को लिख सकते हैं आंसर, या, या फिर इसको अलग रूप में लिखना चाहें तो एक बड़ा सा वर्गमूल देंगे आपको, एक बड़ा सा रूट देंगे जिसमें कि पाँच बट्टा में तीन, इस तरीके से भी आंसर आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, समझ गए आप। चलिए अब यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए रूट के अंदर में समान संख्या ये सात है, रूट के अंदर में सात है। तो आपको जब भी समान संख्या दिखेगा वो भी भागा में जब रहेगा तो क्या करना, आंसर आपका हो जाएगा क्या, एक। आंसर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। यहाँ पर क्या किए थे, गुणा में क्या किए थे, गुणा में जो संख्या था वही संख्या आंसर हुआ था, लेकिन जब समान संख्या यहाँ पर रहेगा तो आंसर हमेशा क्या आएगा, एक आएगा। अगर सपोज मान लीजिए रूट अंडर सिक्स है और भागा में आपको फिर से दिया हुआ रूट अंडर सिक्स, तो इसका भी आंसर क्या होगा, एक होगा। आप हमेशा इस चीज़ को ध्यान में रखिए। अगर आप इसको बनाना चाहें, अब इसको बनाना चाहें, सॉल्व करना चाहें तो कैसे करेंगे, देखिए रूट अंडर सेवन है तो यहाँ पर लिखेंगे रूट अंडर सेवन, और यहाँ भी रूट अंडर सेवन है तो रूट अंडर सेवन। अब देखिए आप दिमाग लगा सकते हैं, ऊपर नीचे सेम सेम संख्या है तो क्या होगा, कट जाएगा। कटने के बाद क्या होगा, एक बचेगा, तो आंसर हम लोग का क्या होगा, एक हो जाएगा। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। अब चलिए चौथा नंबर सवाल जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग इसको नहीं कर पाते हैं, यहीं पर फंस जाते हैं। तो इसको भी बनाने का बहुत ही सिंपल तरीका है, क्या है, सबसे पहले जो संख्या यहाँ पर दिया हुआ है नौ रूट पाँच, इस तरीके से लिखेंगे। भागा के बाद जो संख्या है उसको बट्टा में लिखेंगे, यहाँ पर बट्टा में लिखेंगे तो तीन रूट अंडर दो। अब क्या करना, देखिए बाहर वाले, बाहर में जो संख्या है ऊपर में भी और नीचे में, अगर नीचे वाले से ऊपर वाले कटता है तो काट देंगे। यहाँ पर तीन के पहाड़े से कट जाएगा नौ, कितने बार में, तीन तिहाई नौ, और तीन एकम तीन, नीचे कुछ नहीं बचता है। तो अब क्या हो गया, ये बच गया क्या, three into root under five और बट्टा में रूट अंडर टू। ठीक है, हम लोगों का आंसर ये हो गया। अन्यथा इसको दूसरे रूप में लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं three into root under three into root under five बट्टा में टू, ये भी हम लोग का आंसर बिल्कुल सही होगा। ठीक है, समझ गए आप। तो इस तरीके से root ka guna और भागा को बनाया जाता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो से आपको अच्छा नॉलेज मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।